दोस्तों, मैं हूँ नीलोत्पल मृणाल और अभी आप सुनेंगे मेरा लिखा उपन्यास यार जादूगर मेरी ही आवाज़ में। मैं पिछले जन्म में एक निरीह बकरी था। घास फूस खाता और जंगल, नदी, मैदान, गाँव, टोला घूमता। मैं अपने स्वामी को रोज वेद बांचते सुनता। तभी ही मेरी इच्छा थी कि मैं एक उपनिषद लिखूं। फिर एक दिन पढ़ने लिखने वाले लोग मुझे काट कर खा गए। अध्याय एक। भेलवा पहाड़ी की तलछट से बस थोड़ी दूर हटकर मैदान में बसा एक मझोला सा गाँव दामू सिंघा। यहाँ से मात्र दो तीन किलोमीटर दूर निकलते ही मिलता था एक पुल। उस करीब करीब झूल चुके सकरे पुल को टपते ही एकदम उत्तर में शुरू हो जाता बास्को का जंगल। पुल के नीचे से बहती नौरंगी नदी, जिसका किनारा जंगल के एक किनारे से मिलते हुए निकलता। अमावस की रात इस नदी का पानी काला हो जाता था, क्योंकि उस दिन बास्को के जंगल की वन देवी यहाँ अपनी आँखों का काजल धोती थी और पूर्णिमा के दिन यही नदी लाल रंग की हो जाती थी, क्योंकि उस दिन वन देवी अपने महावर लगे दोनों पाँव नदी में डाल यहाँ से सामने भेलवा पहाड़ी के ऊपर आकर अटक जाने वाले चंद्रमा को निहारती थी। ऐसा इस इलाके के लोग कहा करते थे। लोक में जब लोग कुछ कहने लगे तो वो मान्यता बन जाती है। लोग कह कहकर धारणा भी बना देते हैं और इसी से धर्म भी। इसलिए लोक में देखे से ज़्यादा कहे का बल है। लोक में लोग कह कहकर किस्सा भी बना देते हैं और सत्ता भी। यहाँ भी ये एक किस्सा अब एक सत्य था और इस इलाके के कुछ लोग तो यहाँ तक बताते कि उन्होंने कई बार अंधेरी रातों में वन देवी को पुल से नदी में उतरते भी देखा था और सुबह कहीं तो पैरों के निशान भी खोज लेते। बहुत गौर से देखने पर वो लकड़बग्घों के पैरों के चिन्ह लगते, पर वो माना जाता वन देवी का ही पदचिन्ह। सदियों की जमी मान्यताओं को दो आँखों का देखा भला क्या खारिज कर पाता। बास्को के जंगल की सघनता विपुल थी। सखुआ सागवान को लांगते यहाँ से करीब बारह तेरह किलोमीटर पूरब जाते ही अरण्य के अंतिम छोर पर मिलता एक दशकों पुराना खड़ा खंडहर। स्थानीय लोग इसे डेनियल का टीला कहते। लोग बताते थे कि इसे किसी जमाने में एक अंग्रेज़ अफसर डेनियल लॉरेंस ने बनवाया था।
उस समय ये अनाज की कोठी हुआ करती थी और डेनियल खुद यहाँ रहा भी करता था। कोठी के ठीक बाईं ओर अहाते में ही डेनियल की समाधि भी बनी हुई थी। अब ये कोठी एक ढह चुकी विरासत थी जहाँ वर्षों से लोग आते जाते नहीं ही थे। आसपास के जो लोग जंगल में बकरियाँ वगैरह चराने जाते, वे कहते थे कि आज भी कभी कभार वहाँ अंदर से अनाज की बोरियाँ उठाने गिराने की आवाज़ें सुनाई पड़ती थीं। कुछ तो यहाँ तक दावा करते कि उन्होंने साक्षात डेनियल की कोठी के बरामदे में डेनियल को टहलते हुए देखा था। अब ऐसे में भला किसे पड़ी थी कि वहाँ जाए और डेनियल से बोरियों का हिसाब ले। अभी रात का तीसरा पहर बीता था। यही कोई साढ़े तीन के करीब बजे हुए होंगे। भोर अभी गाढ़ी रात का कंबल ओढ़े ऊंग ही रही थी। पछिया साय साय कर सन्नाटे से टकरा रही थी। पश्चिम के विक्षोभ से सनसना के चले हुए आए बादल आपस में साठगांठ करके गड़गड़ा रहे थे और ऐसा लग रहा था कि अभी कभी भी ज़ोर से बरस जाएँगे। ठीक इसी समय दामू सिंघा गाँव से निकली एक मारुति वैन की हेडलाइट की रोशनी नौरंगी नदी के पुल पर चढ़ने लगी। कस्बे और शहर को जोड़ने वाले मुख्य पथ से अलग होने के कारण इस पथ पर गाड़ियों की आवाजाही नहीं के बराबर थी। गाँव देहात के लोग साँझ ढलने के बाद इधर दिखाई नहीं ही देते थे। इसी कारण इधर जंगल को अपने जंगल होने का गुमान था। सड़क के दोनों ओर सखुआ सागवान तन के खड़े थे और उनके बीच बीच में बैठा पलास पूरे जंगल को ढके हुआ था। मारुति वैन अब पुल पार करके सड़क पकड़ चुकी थी। तभी एक बारगी बारिश के छींटे सामने के शीशे पर पड़े। गाड़ी के ठीक आगे से कोई जानवर बीच सड़क से गुजरा। वैन में अचानक ब्रेक लगी। लाइट धीमी हुई। कुछ क्षण के बाद तेज़ी से गियर लगाकर उछली गाड़ी जंगल को भेदती आगे बढ़ती गई। गाड़ी अब पूरब की कच्ची पक्की सड़क धरकर ठीक उसी अनाज कोठी के सामने जाकर खड़ी हो गई। चारों तरफ़ घुप अंधेरा था। बारिश ने अब ज़ोर पकड़ लिया था। गाड़ी रुकने के बाद करीब मिनट भर चालू ही रही और फिर बंद हो गई। गाड़ी का चालक दरवाज़ा खोलकर उतरा, उसके हाथ में एक टॉर्च थी। वो टॉर्च जलाकर झटके से दौड़ता हुआ कोठी के बरामदे की तरफ़ बढ़ा। सामने उड़ते हुए धुएँ का एहसास हुआ। जैसे ही उसने सामने की ओर टॉर्च मारी, एक आदमी देहरी पर बैठा दिखा। गाड़ी वाले ने कुछ क्षण टॉर्च उसके मुँह पर ही जलाए रखा था। चौड़ा ललाट, धसी हुई बड़ी बड़ी आँखें, बड़े जबड़े के साथ लंबी सफ़ेद भूरी दाढ़ी से ढके चेहरे वाला यह आदमी अपने चेहरे पर एक अजीब सी मुस्कुराहट लिए हुए लगातार बीड़ी फूंक रहा था।
ढीली पैंट शर्ट पहने करीब पैंसठ अड़सठ साल का वह आदमी थोड़ी लड़खड़ाहट के साथ उठा तो लगा जैसे कोई ताड़ का पेड़ आंधी में झुक गया हो। पीठ पर कुबड़ निकल आया था। उस बुज़ुर्ग आदमी ने बीड़ी को अंगूठे और तर्जनी से मसलकर बुझाते हुए शर्ट की ऊपरी जेब में डाला और उसी हाथ से टॉर्च को बुझाने का इशारा किया और इशारे से ही गाड़ी के चालक को अपने पीछे आने को कहा। दोनों कोठी के अंदर गए। घुप अंधेरे और घनी बारिश की बूंदों के कारण कुछ स्पष्ट नहीं दिख रहा था। करीब आधे घंटे बाद दोनों कुछ लादे बाहर निकले और वैन की पिछली सीट पर रखा। उसके बाद बिना एक मिनट भी गंवाए गाड़ी स्टार्ट हुई और वापस उसी रास्ते लौट गई। कुछ दिनों तक लगातार बारिश के बाद दामू सिंघा में ये एक धुली हुई सुबह थी। ठाकुर अवध नारायण सिंह के आँगन वाले बरामदे में उनका लगभग चौंतीस पैंतीस वर्षीय पुत्र जयप्रकाश कुर्सी पर चुपचाप गर्दन गोते बैठा हुआ था। माँ कौशल्या देवी ने जयप्रकाश की कुर्सी के ही पास एक पानी का गिलास और चाय का कप लाकर रख दिया था। ठीक सामने ही अवध नारायण सिंह भी दोनों पाँव कुर्सी पर चढ़ाए बैठे हुए थे। दोनों हाथों से अखबार पकड़े हुए थे, लेकिन अखबार के किनारे से नज़र लगातार बेटे की ही तरफ़ थी। बेटा जयप्रकाश अभी भी उसी तरह बैठा नीचे ज़मीन की ओर टकटकी लगाए बिल्कुल शांत चित्त मुद्रा में स्थिर था। अवध नारायण सिंह दामू सिंगा गाँव के ही पुराने संपन्न लोगों में से थे, जिनकी आज भी अस्सी नब्बे बीघे की उपजाऊ जमींदारी थी। साल में एक खरीफ और एक रबी फ़सल उपजा लेने के बाद धन धान्य के लिहाज से वर्तमान की अवस्था मोटा मोटी ठीक ही थी। बेटे जयप्रकाश ने पिछले ही साल बंबई के किसी सॉफ्टवेयर कंपनी में जॉब धर लिया था। जॉब और नौकरी में अंतर होता था। नौकरी केवल सरकारी सेवा को कहा जाता था और जॉब निजी क्षेत्र की अनिश्चित अस्थायी नौकरी को। भारत में नौकरी पकड़ी जाती थी और जॉब को धरा जाता था। धरने में ज़ोर ज़्यादा लगता है, जिसमें यह दबाव रहता है कि धरे रहो, छूट न जाए। चाय रखा रखा ठंडा के पानी हो गया होगा। पत्नी कौशल्या देवी ने रसोई के दरवाजे से ही झांकते हुए कहा, ओ ओ हो हाँ हाँ अच्छा देखते हैं। आवाज़ सुनने के बाद कुर्सी के पास रखे चाय के कप की ओर ध्यान जाते ही अवध नारायण सिंह ने दोनों पाँव झट कुर्सी से उतारते हुए कहा। अवध नारायण ने आगे बढ़कर पहले पानी का गिलास उठाया और बेटे की तरफ़ बढ़ाया। ए जेपी, बेटा जेपी।
अवध नारायण हल्के से बोले, पुत्र जयप्रकाश के बदन में न कोई हलचल हुई, न ही चेहरे के भाव में कुछ बदलाव आया। आवाज़ सुनकर उसने एक बार दाहिने हाथ की उंगलियाँ हिलाई, गर्दन हल्की सी ऊपर की और पुनः नीचे कर यथावत मुद्रा में चला गया। अवध नारायण अब गिलास के पानी को हाथ में ले हल्का हल्का छींटा मार उसका चेहरा धोने लगे। फिर अपनी कुर्सी पर डला तौलिया उठाया और धीरे धीरे उसका चेहरा पोंछ उसे कुर्सी में ही थोड़ा पीछे से सरकाया। अपने ही हाथों से गर्दन को सहारा देकर उसे सीधा किया और ऊपर उठा दाहिनी ओर टेक देके टिकाया। एक तकिया कुर्सी में पीठ की तरफ़ दिया हुआ था, जिसे सरकाकर माथे को उसी पर टिका दिया गया था।
इस ऑडियो बुक को पूरा सुनने के लिए Storytel ऐप सब्सक्राइब करें। ऐप को सब्सक्राइब करने की जानकारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई है।